Welcome to zero Se Genius Tak के। आज की इस वीडियो में हाल ही के हुए ssc gd exams से रिलेटेड 25 इंपॉर्टेंट सवालों को आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द कौन है? आपको इस प्रश्न का आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। फल, गांव, मनुष्य, ये सभी। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सभी। क्वेश्चन नंबर टू, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊंट को। क्वेश्चन नंबर तीन, विश्व का पहला परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? क्वेश्चन एक बार फिर से, विश्व का पहला परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रूस में। क्वेश्चन नंबर फोर, पृथ्वी के वातावरण में सबसे ज्यादा पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नाइट्रोजन, लगभग 78% पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई कौन सी है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सुंडा या जावा गर्त। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 12 मई को। क्वेश्चन नंबर सेवन, डॉक्टरी थर्मामीटर का आविष्कार फ़ारेनहाइट ने कब किया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1714 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर एट, निजी कंप्यूटरों की कार्य क्षमता समाप्त हो जाने पर उत्पन्न कचरे को क्या कहा जाता है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ई कचरा। क्वेश्चन नंबर नाइन, किसका अभाव लोकतंत्र से उसके कार्य संचालन को असंभव बनाती है? क्वेश्चन एक बार फिर से, किसका अभाव लोकतंत्र से उसके कार्य संचालन को असंभव बनाती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजनीतिक दल। क्वेश्चन नंबर टेन, गाय का औसत जीवन काल कितना होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोलह वर्ष। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, हवाई जहाज का निर्माण किसने किया था? सही आंसर है option number C, Wright brothers ने। क्वेश्चन नंबर बारह, अटल सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है option number B, Himachal Pradesh. Question number तेरह, निम्न में से किसको पेंसिल में प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ग्रेफाइट को। क्वेश्चन नंबर चौदह, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा पर किस अनुच्छेद में विचार किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद उनतीस में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उन्नीस सौ पाँच के बंगाल विभाजन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है option number D, Gopal Krishna Gokhale. Question number सोलह, विद्युत चुंबक किसका बना होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नर्म लोहे के। क्वेश्चन नंबर सत्रह, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ब्रुसेल्स में। क्वेश्चन नंबर अठारह, जॉर्ज पंचम का आगमन किसके शासनकाल के दौरान हुआ था? सही आंसर है option number C, Lord Hardinge द्वितीय। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पद्मा नदी के नाम से। क्वेश्चन नंबर बीस, कांचीपुरम भारत के किस राज्य में स्थित है? कांचीपुरम भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर है option number B, Tamil Nadu. Mughal वंश का दूसरा शासक कौन था? सही आंसर है option number B, Humayun. Question number बाईस, भारत में तंबाकू की खेती मुगल वंश के किस शासक के दौरान शुरू हुआ? क्वेश्चन एक बार फिर से, भारत में तंबाकू की खेती मुगल वंश के किस शासक के दौरान शुरू हुआ? सही आंसर है option number A, Akbar. Question आगे है, एक सींग वाला गैंडा किस राज्य से संबंधित है? सही आंसर है option number B, Assam. Question number चौबीस, चेहरे में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौदह हड्डियां। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जिनेवा। तो आपके लिए एक सवाल है, द टाइम्स ऑफ इंडिया समाचार पत्र का प्रकाशन किस देश में होता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।